dj sir coaching classes पर मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि हमारी बायो की क्लास यहाँ पर चल रही है, हम एक टॉपिक थ्योरी का पढ़ाते हैं, उसके बाद हम एमसीक्यू लगाते हैं। तो आज जो हमारे एमसीक्यू है वो रक्त से संबंधित है और पूरे के पूरे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर कुछ भी नहीं। ये 50 क्वेश्चन है और पूरे इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर कुछ भी नहीं है, बस ओनली ये, इनको ध्यान से देख लो और पढ़ लो। ठीक है, तो हम क्लास स्टार्ट करते हैं। हम्म। पहला प्रश्न है, कौन सा रक्त समूह सर्वग्रही है? मतलब कौन सा जो रक्त समूह है वो सर्वग्रही है, मतलब किसी भी ग्रुप के रक्त का रक्त को वो ग्रहण कर सकता है, सर्वग्रही है। तो देखते हैं यहाँ पर ए बी है, तो कौन सा ऑप्शन है? A B.
क्लिक करके वापस एरो पे क्लिक, एरो पे, एरो, एरो पे, एरो का साइन आ रहा है बीच में करो, साइड को बीच में।
तो कौन सा रक्त समूह क्या है दोस्तों? क्या है दोस्तों? सर्वग्रही है। तो हम देखते हैं रक्त के रक्त समूह चार होते हैं दोस्तों। रक्त समूह कितने होते हैं? चार होते हैं। तो ए, बी और ए बी और क्या है? ओ। क्या है? ओ। ठीक है, इनमें ये वाला जो रक्त समूह है उसे सर्वग्रही कहा जाता है, सबको ग्रहण करता है। और इस वाले को सर्वदाता कहते हैं। क्या बोला जाता है? सर्वदाता, सबको दे सकता है। तो ये लाइन आपको याद रखनी है। ठीक है, तो इसका जो आंसर है वो क्या है? फोर नंबर का। अगला प्रश्न देखते हैं, रुधिर वर्ग ए वाला व्यक्ति निरापद कौन से रुधिर वर्ग के व्यक्तियों को रक्तदान दे सकता है? रक्तदान दे सकता है, रक्तदान दे सकता है, रक्तदान दे सकता है। मतलब जो ए वाला व्यक्ति है वो किसको रक्तदान दे सकता है, यह बोला गया। रुधिर वर्ग बी वाला व्यक्ति कौन से रुधिर वर्ग के व्यक्तियों को रक्तदान दे सकता है? मतलब अपन ये कहते हैं कि रुधिर वर्ग बी है, कौन सा है? वर्ग बी है, वो किसको रक्त दे सकता है, किस किस को रक्त दे सकता है। ठीक है, तो यहां पर ए तथा ओ है, ए तथा ए बी है और बी तथा ए बी है। तो हमने देखा है कि जो ए बी होता है वो सबको ग्रहण करता है, तो जो बी वाला है वो ए बी को तो देगा, ए बी को तो वो क्या करेगा, ग्रहण करेगा, और जो बी वाला है वो बी को भी देगा दोस्तों। तो ये किसको दे सकता है, ये ए बी को दे सकता है और बी को दे सकता है। तो हम देखते ये वाला ऑप्शन नहीं, इसमें क्या है, इसमें ए है और ओ है, ठीक है, इसको भी नहीं देगा दोस्तों, इसमें क्या है, ए है, तो ये भी हमारा आंसर नहीं है। और इसके बाद ये भी हमारा आंसर नहीं है, तो आंसर हमारा क्या होगा, फोर होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूरे वो क्वेश्चन है जो पेपर में पूछे गए और पेपर में आए और आगे आने की क्या है, संभावना है। तो ये वाला क्वेश्चन आपके एसएससी में आया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, अगला क्वेश्चन है,
चेंज करने की जरूरत नहीं है इसको बार बार चेंज करा लो एक बार तो
अगला है, यदि किसी पुरुष का, किसी पुरुष का रक्त वर्ग ए बी हो, क्या हो, ए बी हो, जो वर्ग है वो क्या है दोस्तों, ए बी है, क्या है, ए बी है, तथा महिला का रक्त वर्ग बी हो, और जो महिला है उसका जो रक्त वर्ग है वो क्या है, बी है, उनकी संतान में निम्नलिखित में से कौन सा रक्त वर्ग उपस्थित नहीं होगा, उपस्थित नहीं होगा। तो मान लेते हैं किसी पुरुष का ये मेल का है, ये किसका है, ये दोस्तों मेल का है, और ये किसका है, ये फीमेल का है, ये किसका है, तो ये फीमेल का है, ये फीमेल का है। तो देखते हैं कि ए बी पिता का है, तो ये तो होगा, उसमें पूछा क्या है, उपस्थित नहीं होगा। यहां पर आपको ध्यान देना कौन सा रक्त उपस्थित नहीं होगा। तो देखते हैं यहां पर ए बी, ए बी तो है पुरुष का है, बी किसका है, बी महिला का है, तो ये भी होगा, ये भी होगा। इसके बाद ए, इसके बाद कौन सा ए, तो यहां पर ए भी है तो ए भी होगा, तो कौन सा नहीं होगा दोस्तों, ये ये वाला उपस्थित नहीं होगा। यदि पुरुष का ए बी है और, और महिला का बी है तो कौन सा रक्त उपस्थित नहीं होगा। तो यहां पर देखते हैं ए बी इसका है तो ए बी तो होगा, बी है तो बी भी होगा, और ए बी में ए बी आ रहा तो ए बी होगा, तो कौन सा नहीं होगा आपका, ओ वाला आंसर आपका नहीं होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पूरे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और पूरे ही अच्छे क्वालिटी के क्या है क्वेश्चन है। अगला प्रश्न हम देखते हैं दोस्तों, अगला है निम्न रक्त वर्ग सर्वदृक दाता होता है। मैंने बोला था, यहां पर बताया था कि जो ए बी होता है वो तो दोस्तों क्या होता है, सर्वदाता है, सर्वगृही होता है, सबको ग्रहण करता है। क्या करता है दोस्तों, ये सबको, सब गृह है, सबको ग्रहण करता है। लेकिन यहाँ पर जो ए है, ओ है, वो क्या है दोस्तों, वो सर्वदाता है। वो क्या है, वो सर्वदाता है। ये दोनों बात आपको ध्यान में रखना है।
अगला क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अगला है, यदि एक पिता का रक्त वर्ग ए है, मान लो कोई पिता है और उस पिता का जो वर्ग है, रक्त वर्ग है, वो क्या है दोस्तों, वो ए है, और माता का रक्त वर्ग, और जो माता है उसका जो वर्ग है, रक्त ग्रुप है, वो क्या है दोस्तों, वो ओ है। तो बताइए उनके पुत्र का कौन सा रक्त वर्ग हो सकता है? उनका जो पुत्र होगा उसमें कौन सा रक्त वर्ग हो सकता है? इनमें से कौन सा रक्त वर्ग हो सकता है? कौन सा रक्त वर्ग हो सकता है? यदि एक पिता का रक्त वर्ग ए है, क्या है, पिता का ए है और माता का रक्त वर्ग क्या है, ओ है, तो उनकी जो संतान होएगी दोस्तों उनमें कौन सा रक्त, उनके पुत्र का कौन सा रक्त वर्ग हो सकता है? तो दोस्तों यहां पर बी तो हो नहीं सकता, क्यों बी तो यहां किसी का ही नहीं है, ठीक है दोस्तों। ए बी भी नहीं हो सकता, क्यों कि यहां पर ए है बी नहीं है, ठीक है दोस्तों। ओ हो सकता है, क्यों ओ किसका है, माता का है, तो पुत्र का भी ओ हो सकता है। लेकिन यहां देखते हैं, यहां बी है तो बी इन दोनों में किसी का नहीं है, तो ये भी नहीं होगा। तो क्या होगा, यहां पर तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। आगे देखते हैं क्लास को। अगला प्रश्न है दोस्तों, मानव का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो मानव का सामान्य, मानव का मानव का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? मानव का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? मानव का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? तो ये आप सबको पता होगा, ये इतना होता है 120, मतलब 120 अपॉन 80 एम एम जी होता है। ये सामान्य रक्तदाब होता है मानव का। ये बात आपको ध्यान में रखना है। 50 क्वेश्चन है पूरे ही इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में आए हुए, इससे बाहर कुछ भी नहीं। आगे देखते हैं, अगला है अरक्तता किसकी कमी के कारण होता है? मतलब जो रक्त की जो कमी आती है वो दोस्तों किसके कारण आती है? रक्त की जो कमी आती है वो किसके कारण आती है? तो राइबोफ्लेविन बेटा ये रक्त में होता ही नहीं, तो ये तो नहीं है। थायमिन ये भी नहीं है, नियासिन ये भी नहीं है, ये तो विटामिन है, तो कौन सा होगा? Folic, folic acid. और एक और देखते हैं कि जो अरक्तता, जो अरक्तता की जो कमी आती है वो अगर इसमें हीमोग्लोबिन अगर ऑप्शन होता तो हम इसको भी लगाते, इसको भी लगाते, लेकिन ऑप्शन में क्या है? ऑप्शन में आपका है फोलिक अम्ल। तो आपका आंसर क्या होगा? इसकी कमी से, इसके कारण क्या आता है? रक्त की कमी आती।
अगले प्रश्न पे आते हैं, रक्त का हीमोग्लोबिन, जो रक्त के अंदर क्या होता है, रक्त के अंदर हीमोग्लोबिन, रक्त का हीमोग्लोबिन किसके साथ मिलने पर, किसके साथ मिलने पर, किसके साथ मिलने पर, किसके साथ, किसके साथ मिलने, किसके साथ मिलने, रक्त का हीमोग्लोबिन किसके साथ मिलने पर क्या बनाता है दोस्तों? कार्बोनिल, कार्बोनिल हीमोग्लोबिन बन जाता है। तो देखते हैं यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड, बेटा ये ऑप्शन नहीं लगाना, ध्यान रखना क्या बोला है कि हीमोग्लोबिन किसके साथ मिलकर कार्बोनिल हीमोग्लोबिन बनाता है। तो इसके साथ नहीं, सल्फर डाइऑक्साइड के साथ भी नहीं है, और नाइट्रोजन सल्फाइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के साथ भी नहीं है। क्या है? कार्बन मोनोऑक्साइड। ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो हम देखते हैं जो रक्त का, रक्त का क्या ठोस भाग होता है दोस्तों, तो रक्त का जो ठोस भाग होता है वो क्या है? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स से मिलकर बना होता है। और जो आपका हीमोग्लोबिन होता है वो इसमें पाया जाता है। जो हीमोग्लोबिन होता है, जो हीमोग्लोबिन होता है वो आपकी आरबीसी में पाया जाता है। और ये, ये हीमोग्लोबिन ही जब कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड से क्रिया करता है तो बेटा ये क्या बनाता है? कार्बोनिल, कार्बोनिल हीमोग्लोबिन बन जाता है। ये क्या होता है? ये हमारे लिए हानिकारक होता है। अगला प्रश्न पे लेते हैं, लाल रक्त कोशिका का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? आपने अगर मेरी थ्योरी की जो क्लास देखी उसमें मैंने तुम्हें एक एक कंसेप्ट पर बात की है, उस थ्योरी क्लास से बाहर इनमें कुछ भी नहीं। अगर जिसने क्लास को नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जाके और वहां पर प्लेलिस्ट में ब्लड की थ्योरी क्लास अवश्य देखे, तो आपको एक एक चीज अच्छे से समझ में आएगी। क्या बोला? लाल रक्त कोशिका का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? यकृत में नहीं होता है, हृदय में नहीं, गुदे में नहीं, क्या होता है? अस्थि मज्जा में। तो जो हमारी आरबीसी, आरबीसी को क्या बोला जाता है? लाल रक्त कोशिका। लाल रक्त क्या है दोस्तों? ये कोशिका है। लाल रक्त क्या है? कोशिका। इसका जो निर्माण होता है ना दोस्तों, इसका जो निर्माण होता है वो कहां पर होता है? जो होता है दोस्तों अस्थि मज्जा में। कहां पर होता है? अस्थि मज्जा। अस्थि मज्जा मतलब हमारी बोन मेरो में, बोन मेरो में। और इनकी मृत्यु कहां पर होती है दोस्तों? तो इसकी जो मृत्यु होती है वो होती लिया या यकृत, लीवर में होती। क्या होती? लीवर। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है कि लाल रक्त कोशिका का निर्माण हमारे शरीर में कहां पर होता है? तो अस्थि मज्जा में होता है। चलो अगला प्रश्न देखते हैं।
शानदार। वायक्स मनुष्य में आरबीसी की सामान्य संख्या होती है, मतलब जो आरबीसी की है वो कितनी संख्या होगी, आरबीसी की कितनी संख्या होगी, आरबीसी की कितनी संख्या होती है। देखो हमारे शरीर में आरबीसी की कितनी संख्या होती है, आरबीसी की कितनी संख्या होती है, कितनी होती है दोस्तों बताओ, इसमें आरबीसी की कितनी संख्या होती है? तो दोस्तों ये होती है पांच मिलियन। कितनी होती है? तो यहां पर होती है पांच मिलियन। कितनी होती है? पांच। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कणिकाओं के कॉर्पल्स के बिना रक्त तरल अंश को कहते हैं। मतलब जो रक्त का अगर ठोस भाग को अगर हम अलग कर लेते हैं, उस ठोस भाग को अलग कर लेते हैं, उसके बाद रक्त को किस नाम से जाना जाता है? ऊतक तरल, प्लाज्मा, सीरम या लसिका। देखो मैंने बोला था दोस्तों यहां पर रक्त के दो पार्ट होते हैं। रक्त के कितने पार्ट होते हैं दोस्तों? दो पार्ट होते हैं। तो रक्त का एक तरल रूप होता है, रक्त का एक क्या है? रक्त का एक तरल रूप होता है, रक्त का एक तरल रूप होता है, एक तरल, और रक्त का एक होता है दोस्त ठोस रूप। कौन सा होता है? ठोस रूप। तो तरल रूप होता है उसे क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है दोस्तों प्लाज्मा। क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे प्लाज्मा। और ये क्या होता है? इनको बोला जाता है कणिका। क्या बोला जाता है दोस्तों? इनको कणिका बोला जाए। तो क्या बोला है? कणिकाओं के बिना रक्त के तरल अंश को क्या बोलेंगे? क्या बोलेंगे दोस्तों? प्लाज्मा कहते हैं। क्या बोलते हैं? प्लाज्मा। लेकिन जब प्लाज्मा से, मान लो प्लाज्मा से फाइब्रिनोजेन इस प्रोटीन को अगर अलग कर देते हैं, क्या कर देते हैं? इसको अगर अलग कर देते हैं तो इसको कहते हैं सीरम। क्या बोला जाता है दोस्तों? इसको बोला जाता है सीरम। इसको बोला जाता है सीरम। इसको क्या बोलेंगे? तो इसको बोलेंगे हम सीरम। आगे देखते हैं, बहुत ही बेहतरीन और शानदार क्वेश्चन है दोस्तों, वीडियो को पूरा जरूर दें। रक्त का कौन सा अत्यावश्यक संगठन थक्का बनाने में सहायता करता, मतलब जो रक्त का जो थक्का जमता है उसमें कौन सहायता सहायता करता है, कौन सहायता करता है, कौन सहायता करता है, ये आपको दिया है, कौन सहायता करता है, ठीक है। तो इसमें क्या है? प्लेटलेट। अपन सब जानते हैं रक्त का थक्का बनाने के लिए क्या होती है? प्लेटलेट होती है, वो क्या होती है? इंपॉर्टेंट। तो हम देखते हैं रक्त का थक्का, रक्त रक्त का थक्का। तो रक्त का थक्का बनाने के लिए क्या है, फर्स्ट बात तो क्या है, ये होना चाहिए प्लेटलेट। क्या होना चाहिए? प्लेटलेट्स होना चाहिए। और इनका ही नाम क्या है दोस्त? इनका ही नाम है थ्रोम्बोसाइटस, इनको ही थ्रोम्बोसाइटस कहते हैं, ठीक है। दूसरा क्या है, दूसरा एक प्रोटीन होना चाहिए और उस प्रोटीन का नाम क्या है, फ्री फाइब्रोनोजेन। तीसरा क्या होना चाहिए दोस्तों, तो तीसरा होना चाहिए एक तत्व है और उस तत्व का नाम क्या है दोस्तों, कैल्शियम। और एक चौथा क्या होना चाहिए, तो चौथा होना चाहिए दोस्तों विटामिन के। क्या होना चाहिए? विटामिन के। ये चार ऐसे घटक है जो रक्त का थक्के बनाने में क्या होते हैं, सहायता करते हैं। क्या करते हैं? सहायता करते हैं। तो पहला क्या होना चाहिए, प्लेटलेट होना चाहिए, दूसरा ये प्रोटीन होना चाहिए, ये कैल्शियम होना चाहिए और विटामिन के होना जरूरी है, तब जाके हमारे रक्त का थक्का बनता। अगला प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, मानव रक्त की पीएच वैल्यू क्या है? मतलब मानव रक्त की पीएच वैल्यू क्या है? मानव रक्त की, मानव रक्त की पीएच वैल्यू कितना है? मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है दोस्त? पीएच मान कितना होता है? तेरह क्वेश्चन हो चुके हैं, पूरे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये एमपी पीएससी 2010 में आया था। तो देखते हैं दोस्तों मानव रक्त की पीएच वैल्यू क्या होती। तो हम मैंने आपको क्लास में पढ़ाया था कि रक्त, रक्त एक, रक्त एक क्षारीय, क्षारीय रक्त क्या है, एक क्षारीय तरल है, एक क्षारीय तरल है, ठीक है। तो इसका जो पीएच पावर होती है, पीएच जो मान होता है दोस्त, इसका जो पीएच मान होता है वो सात से आठ के मध्य होता है। कितना होता है? सात से आठ के मध्य होता है दोस्त, सात से आठ के मध्य में होता है। देखते हैं, आठ से ज्यादा नहीं होता दोस्त, ये गलत है। ये सात पॉइंट छत्तीस से लेके और सात पॉइंट बयालीस तक इसका पीएच मान होता है। एक पीएच स्केल होती है दोस्त, एक पीएच क्या होती है, पीएच स्केल है। ये क्या करती है दोस्त, तो ये अम्लीय, अम्लीय और क्षारीय का क्या है, संकेत है। क्या है? संकेत है। जांच करती है कि कौन सा कौन सा विलयन अम्लीय है और कौन सा विलयन क्षारीय। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, मानव रक्त एक सघन तरल है, इसकी सांद्रता का मुख्य कारण क्या है? तो रक्त में प्रोटीन है क्या, रक्त प्लाज्मा में बिंबाणु है क्या, या सीरम में सोडियम है क्या, या रक्त में आरबीसी या डब्ल्यूबीसी है? तो रक्त में क्या है दोस्तों, प्रोटीन है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्या है, क्वेश्चन है, सीडीएस 2013 में पूछा गया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्त, निम्नलिखित में से वे कौन से वैज्ञानिक है जिसने पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्यवस्था की थी? पहला वैज्ञानिक कौन थे जिन्होंने रुधिर परिसंचरण की व्यवस्था की थी? ठीक है, तो पहला एंटोनी वॉन लुमेनुके, क्या ये नहीं है? दूसरा कौन सा है? विलियम हर्वे। तीसरा कौन सा है? मेंडल। और चौथा कौन सा है? रोनाल्ड रोस। तो इसका आंसर क्या होगा? विलियम हर्वे। जब मैंने रक्त की थ्योरिकल क्लास थी उसमें आपको सब कुछ बताया है, जिसने भी नहीं देखी है वो जरूर देखे। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से वे रुधिर वाहिका कौन सी है? निम्नलिखित में से वे रुधिर वाहिका कौन सी है जो जिगर जो जिगर को ऑक्सीजन रुधिर ले जाती है? जिगर को ऑक्सीजन रुधिर ले जाती है। जिगर मतलब क्या होता है बेटा? जिगर मतलब होता है यकृत। यकृत को क्या कहते हैं? जिगर कहते हैं। ये बात आपको ध्यान में रखना है, कलेजा। ठीक है। हृदय धमनी ये नहीं है, ये हृदय को पहुंचाती है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। क्या होगी दोस्तों? यकृत धमनी। क्या होगी? यकृत धमनी। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एसएससी मैट्रिक स्तर परीक्षा 2002 में आए थे। पूरे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगला देखते हैं, मानव में कुल रक्त आयतन में प्लाज्मा का प्रतिशत लगभग कितना होता है? मतलब मानव का जो रक्त है उसमें जो तरल भाग वो कितने प्रतिशत होता है रक्त में? दोस्तों रक्त है, रक्त में प्लाज्मा कितना होता है? तो रक्त में प्लाज्मा और ठोस भाग, तो दोस्तों प्लाज्मा होता है पचपन परसेंट और ठोस भाग होता है दोस्तों पैंतालीस परसेंट, तब जाकर कितना बनता है? सौ परसेंट बनता है। ये बात आपको ध्यान रखना। तो कितना है? पचपन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि माता पिता में रुधिर का वर्ग ए बी है, कौन सा है? माता पिता का रुधिर वर्ग ए बी है और दूसरे का ओ हो तो उनके बच्चे का संभावित रुधिर वर्ग कौन सा होगा? तो ये क्वेश्चन आपको कमेंट में इसका आंसर बताना है, जरूरी है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। प्रतिदिन सामान्यतः हमारे हृदय के कपाट, हमारे हृदय के क्या है कपाट? मैंने आपको रक्त के बारे में भी पढ़ाया है, आपको हृदय के बारे में मैंने डायग्राम बना के आपको बताया, आपको क्लास जरूर देखना, तभी जाके ये एमसीक्यू आपके समझ में आएंगे। पूरे इंपॉर्टेंट है, पूरे क्या है इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर कुछ भी नहीं। आपने पढ़ लिया तो आपका रक्त से जो क्वेश्चन बनेगा वो इससे बाहर नहीं जाएगा। तो देखते हैं हृदय के कपाट लगभग कितनी बार खुलते और बंद होते हैं हृदय के कपाट। तो ये होते हैं हमारे दूसरा इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख बार। कितनी बार? एक लाख। अगला देखते हैं, सबसे कम पाए जाने वाला रक्त समूह कौन सा है? मतलब कौन सा रक्त समूह है जो सबसे कम पाया जाता है, सबसे कम देखने को हमको मिलता है? तो ये दोस्तों कौन सा है? ये बी वाला है।
अगला देखते हैं, रक्तचाप निम्नलिखित में से किसमें उच्च होते हैं? मतलब जो रक्तदाब होते हैं वो किस हृदय के किस भाग में उच्च उच्च होते हैं? देखते हैं, निलय में क्या, धमनी में क्या, सिरा में क्या, उत्कोष्ठ। तो क्या है, निलयों में क्या होता है दोस्त, जो रक्त रक्तचाप या इसको बोल देंगे दोस्त रक्तदाब, कहां सब ज्यादा होते हैं दोस्त? ये होते हैं नीले में। हृदय के नीचे वाले जो भाग होते हैं उनमें क्या होता है, उच्च होता है। क्या होता है, उच्च होता है। अगला देखते हैं, रक्त के एबी वर्ग वाला व्यक्ति ऐसे व्यक्ति को रक्तदान कर सकता है जिसके रक्त का वर्ग है, जिसके रक्त का क्या है वर्ग, मतलब एबी जिसका मान लो ब्लड ग्रुप एबी है, वो किसको रक्त दे सकता है, वो किसको रक्त दे सकता है? तो वो एबी को ही रक्त दे सकता है। किसको दे सकता है? एबी को रक्त दे सकता है। अगला देखते हैं दोस्त, हीमोग्लोबिन क्या होता है? हीमोग्लोबिन प्रोटीन है क्या, वसा है क्या, कार्बोहाइड्रेट है क्या, प्रोटीन है? तो हीमोग्लोबिन क्या है दोस्त? प्रोटीन है। क्या है? प्रोटीन। हम देखते हैं डब्ल्यूबीसी होती है, इसमें क्या पाया जाता है दोस्तों? हीमोग्लोबिन। क्या पाया जाता है इसमें? हीमोग्लोबिन पाया जाता है। ये क्या होता है? ये haem plus globin, haem plus globin से मिलकर बना होता है दोस्त। तो ये क्या होता है? ये आयरन है। ये क्या है? ये आयरन है। और ये क्या है? ये प्रोटीन है। तो हीमोग्लोबिन क्या है? हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन है। आगे देखते हैं, रुधिर के प्लाज्मा में निम्नलिखित में से किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? क्या निर्मित होती है? एंटीबॉडी। क्या निर्मित होती है दोस्तों? एंटीबॉडी। देखो रक्त में दो रहती, एक तो रहती है एंटीजन। क्या रहती है दोस्त? एक रहती एंटीजन और एक रहती एंटीबॉडी। एक क्या रहती है? एंटीबॉडी। एक एंटीजन होती है और एक क्या होती है? एंटीबॉडी। तो जो एंटीबॉडी का जो निर्माण होता है वो आपकी प्लाज्मा में होता है, लेकिन एंटीजन का जो निर्माण होता है वो आपकी आरबीसी में किससे होता है? वो होता है ग्लाइकोप्रोटीन से। किससे होता है दोस्तों? ग्लाइकोप्रोटीन से होता है। ये बात आपको ध्यान में रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि एंटीजन का निर्माण कहाँ होता है और एंटीबॉडी का निर्माण कहाँ होता है। तो ये क्या मोनोसाइट, ये होती है दोस्तों लिम्फोसाइटस में। कहां पर होती है? तो ये होती है लिम्फोसाइटस में। आगे देखते हैं, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को कहते हैं। मतलब मानव शरीर में जो खून का जो शुद्धिकरण होता है उस प्रक्रिया को सब जानते हैं, उस प्रक्रिया को डायलिसिस कहा, कहा जाता है। क्या बोला जाता है? डायलिसिस कहा जाता है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले ले जाई जाती? मतलब किसके द्वारा रक्त में, रक्त के द्वारा ऑक्सीजन ले जाई जाती? मतलब रक्त में ऐसा क्या है जो ऑक्सीजन अपने साथ में ले जाता है? तो दोस्तों मैंने बताया था, तो क्या है? लोहित कोशिका, मतलब इनको ही क्या बोला जाता है? इनको ही आरबीसी बोला जाता है। मतलब इनको ही आरबीसी या दोस्तों इनको ही लाल रक्त कणिका, बहुत शानदार लाल रक्त कणिका भी कहते हैं। ये टॉपिक किसी हर वैकेंसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। रक्त में से एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में आते हैं, हर एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। इसके थ्योरिकल चीजें भी पढ़ा दी और इसके बाद इसके एमसीक्यू भी मैं आपके लिए लेके आया हूं। अगला देखते हैं, हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? मतलब हीमोग्लोबिन रक्त के अंदर क्या करता है, इसका मतलब कार्य क्या? हमने ये देखा हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन है, लेकिन ये कार्य क्या करता है? तो हम देखते हैं हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन ले जाना होता है। क्या होता है? हीमोग्लोबिन जो होता है वो ऑक्सीजन को ले जाता है। तो क्या है, इधर देखते हैं दोस्तों, जो हीमोग्लोबिन होता है वो क्या है, ऑक्सीजन को शरीर के अंदर ले जाता है। लेकिन हीमोग्लोबिन क्या करता है दोस्तों, तो haemoglobin haemoglobin carbon dioxide gas को बाहर भी निकालता है। तो क्या है, ये ऑक्सीजन को अंदर ले जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बाहर निकालता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रक्त समूह के खोजकर्ता कौन? मतलब रक्त जो समूह है, ब्लड ग्रुप है, इसके खोजकर्ता कौन है? तो इसके खोजकर्ता कौन है? लेड स्टीनर है। कौन है? लेड स्टीनर, ये ध्यान रखना। अगला देखते हैं, श्वेत रक्त कोशिका किसमें किसमें उत्पन्न होती है? मतलब जो डब्ल्यूबीसी है वो कहां पर बनती है? डब्ल्यूबीसी इनका जो निर्माण है दोस्त वो कहां पर होता है? तो दोस्त इसका निर्माण भी अस्थि मज्जा में होता है। कहां पर होता है? अस्थि मज्जा में होता है दोस्त। लेकिन अगर बात आए कि डब्ल्यूबीसी डब्ल्यूबीसी की मृत्यु कहां पर होती है, तो डब्ल्यूबीसी की मृत्यु रक्त में ही होती है दोस्त। कहां पर होती है? रक्त में ही होती। इंपॉर्टेंट ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो ये आंसर आपका पहला होगा। अगला है, जख्म होने की स्थिति में रक्त जमने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने वाले प्लेटलेट की प्रतिशतता, मतलब संख्या में कितनी होती है? ये संख्या में दोस्त कितनी होती है? प्लेटलेट की संख्या कितनी होती है? कितनी होती है?
कितनी होती है? तो दोस्त 2000 से 4000 है क्या? कि ये वाला ऑप्शन नहीं है दोस्तों, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो कितनी होती दोस्त? चौथा वाला ऑप्शन है, ये अंडरलाइन कर लेना। आपके यहाँ पर डब्ल्यूबीसी की, आरबीसी की संख्या भी आ गई और यहाँ पर आपकी प्लेटलेट की संख्या भी है। तो आपको छोटी छोटी बातों पर भी ध्यान देना जरूरी है। कोई एग्जाम में कैसे छोटे छोटे ही क्वेश्चन आते हैं, यहाँ हमारे डाउट रहते हैं, जो चीज हमारे समझ में नहीं आती वहां से एग्जाम वाला क्या बनाता है, क्वेश्चन बनाता है। अगला देखते हैं, लाल रक्त कोशिका के निर्माण के लिए क्या आवश्यक है? क्या आवश्यक है? प्रोटीन है क्या, विटामिन सी है क्या, विटामिन डी है, तो क्या है दोस्तों? फोलिक एसिड इसके निर्माण के लिए क्या है? आवश्यक। अगला देखते हैं, रक्त में मूत्र अम्ल के उच्च स्तर के कारण निम्नलिखित में से कौन सा रोग होगा? रक्त में मूत्र अम्ल के उच्च स्तर के कौन सा रोग होगा? संधि शोथ होता है का, गाउट होता है, गठिया होती, दमा, तो कौन सा होता है? गाउट रोग होता है। अगला देखते हैं, हीमोग्लोबिन में निम्न धातु होगी, हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु रहती है? तो यहां पर दोस्त हम बात कर लेते हैं, हीमो हीमोग्लोबिन हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु रहती? तो हीमोग्लोबिन में आयरन धातु रहती। एक बात और कर लेते हैं, जो आपका हरित लवक होता है, हरित जो लवक है उसमें दोस्त कौन सी धातु रहती है? तो उसमें मैग्नीशियम धातु रहती है। कौन सी धातु रहती है दोस्त? उसमें मैग्नीशियम धातु रहती है। तो दोनों बातों को आपको ध्यान में रखना। अगला लेते हैं, रुधिर प्रदान के दौरान किस रुधिर समूह का व्यक्ति सार्वजनिक प्राप्त करता, मतलब सबको प्राप्त कर सकता है, सबको क्या कर सकता है प्राप्त। तो हमने बोला जो ए बी है वो क्या है? सार्वजनिक है। जो ए बी है दोस्त वो क्या है? वो सार्वजनिक है। वो क्या है? वो सार्वजनिक। तो यहां पर, यहां पर जो ए बी है तो ए बी क्या है? ए बी जो है वो सार्वजनिक प्राप्त करता है। सार्वजनिक क्या है? प्राप्त करता है। और यहां पर दोस्त जो ओ है वो क्या है? सार्वजनिक, सार्वजनिक दाता है। सार्वजनिक क्या है? दाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक व्यक्ति, एक व्यक्ति दुर्घटना में घायल हो गया, मतलब एक व्यक्ति दुर्घटना में घायल हो जाता है, उसके रक्त समूह की जांच के लिए समय नहीं। कोई व्यक्ति का एक्सीडेंट हो जाता है और उसका क्या है, उसके मतलब जो ब्लड ग्रुप होता है उसकी जांच करने का क्या समय नहीं है, और उस व्यक्ति को रक्त की क्या है जरूरत है, तो कौन सा रक्त दिया जाए?
ओ पॉजिटिव दिया जाए क्या, ओ नेगेटिव दिया जाए क्या, या ए बी नेगेटिव या ए बी पॉजिटिव? तो कौन सा दिया जाता है? ओ नेगेटिव रक्त दिया जाता है। अगर किसी भी कारणवश हम हमारे पास इतना टाइम नहीं होता हॉस्पिटल में, तो वो क्या करते हैं, तो वो ओ नेगेटिव रक्त दे देते हैं। बीमारियों में रक्त का कौन सा भाग शरीर की रक्षा करता है? जब हमारी बॉडी मतलब हमारा शरीर जब बीमार हो जाता है तो शरीर के अंदर कौन सा जो भाग है वो हमारी रक्षा रक्षा करता है, तो कौन सा करता है? तो ये डब्ल्यूबीसी। कौन सी है? डब्ल्यूबीसी को ही रोग प्रतिरोग, रोग प्रतिरोग क्षमता निर्धारित करती है हमारी। क्या करती है? रोग प्रतिरोग क्षमता निर्धारित करती है दोस्त डब्ल्यूबीसी। हीमोग्लोबिन के साथ किस धातु का संबंध है? तो मैंने आपको बताया है लोहा है। अगला देखते हैं, रक्त में सबसे बड़ी कोशिका है। रक्त में सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? बेसोफिल से क्या, एसिडोफिल है क्या, लिम्फोसाइटस है या मोनोसाइट? तो दोस्त सबसे बड़ी जो है वो मोनोसाइटस है। कौन सी है? मोनोसाइट। ध्यान रखना दोस्त, इसमें जो केंद्रक का जो आकार होता है, इन कोशिका के केंद्रक का जो आकार होता है, आकार जो आकार होता है दोस्त वो कैसा होता है? वो सेब सेम के बीज के आकार का होता है, सेम के बीज के आकार का होता है। इनका जो केंद्र का जो आकार होता है वो सेम के बीज के आकार का होता है। आगे ये क्वेश्चन आपके लिए है, ये क्वेश्चन किसके लिए है? मैंने एक क्वेश्चन और भी दिया, ये क्वेश्चन फिर भी मैं आपको दे रहा हूं, आपको कमेंट में इसका आंसर बताना है और जरूर बताना है कि थायराइड हार्मोन टी फोर और टी थ्री रक्त प्लाज्मा में निम्न अनुपात में उत्सर्जन होता है, इनका अनुपात किस अनुपात में होता है? आगे देखते हैं, आर एच फैक्टर का नाम का आधार क्या है? मतलब जो आर एच जो फैक्टर दिया है उनका नाम का आधार क्या है? चमगादड़ नहीं है दोस्तों, ये भी नहीं है। कौन सा दोस्त? बंदर है। सीसस कौन सा है? बंदर है। अगला देखते हैं, रुधिर परिसंचरण की खोज किसने की? मतलब रुधिर जो परिसंचरण तंत्र है उसकी खोज किसने की? तो दोस्त ये क्वेश्चन करा दिया है विलियम हार्वे। रक्त में आरबीसी के बढ़ने से कौन सी स्थिति बन जाती है? तो दोस्त ये बन जाती पोली पॉलीसाइथेमिया रोग हो जाता है जब इनकी संख्या बढ़ जाती। अगला देखते हैं, मानव रक्त में अल्कोहल की कितनी प्रतिशत मात्रा मृत्यु का कारण बनती है? तो जब हमारे रक्त में पांच पांच प्रतिशत अल्कोहल आ जाती है तो हमारे क्या वो मृत्यु का कारण बनती है। अगला देखते हैं, लाल रक्त कणिकाओं के लिए दूसरा शब्द क्या है? तो ध्यान रखना दोस्तों, आरबीसी का जो वैज्ञानिक नाम है वो क्या है? वो है दोस्तों एरिथो, एरिथोसाइटस है। एरिथो क्या है? साइटस है, ठीक है। और डब्ल्यूबीसी का जो नाम है वो दोस्तों क्या है? लूकोसाइटस है। क्या है? लूकोसाइटस है, ठीक है। और जो प्लेटलेट है मतलब आपकी जो रक्त बिंबाणु है, क्या है? रक्त बिंबाणु है, उनका जो नाम है वो क्या है? तो दोस्तों वो थ्रोमो, थ्रोमोसाइटस है। कौन सा है? थ्रोमोसाइटस। ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये नोट भी करके रखना है। इन्हें बोला आज रक्त की बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, पूरे एमसीक्यू इसमें ही मैंने सब कवर कर दी, इससे ज्यादा आपको कुछ भी नहीं पढ़ना। पेपर कैसा भी हो, रक्त का क्वेश्चन यहां से बाहर नहीं जाएगा तो नहीं जाएगा। आगे देखते हैं, अगला है विऑक्सीजनित रुधिर परिवहन न करने वाली सिरा है। बी ऑक्सीजनी कौन सी है? बी ऑक्सीजनी है। वी ऑक्सीजन रुधिर परिवहन करना करने वाला सिरा कौन सा? बी ऑक्सीजन कौन सा सिरा है? तो कौन सा है दोस्त? फुफ्फुस सिरा है। कौन सा है? फुफ्फुस। हमने देखा है कोई सिरा होता है दोस्त, इनमें क्या है? इनमें अशुद्ध रक्त, कौन सा रक्त? अशुद्ध रक्त रहता है, अशुद्ध रक्त रहता है। कौन सा रक्त में क्या मिली होती है दोस्त? रक्त में CO2 मिली होती है, ये सिराओं में प्रवाहित होता है। लेकिन एक सिरा है उसका नाम है दोस्तों पल्मोनेरी। कौन सा है? उसका नाम है दोस्त पल्मोनेरी बोल सकते हैं आप। और इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं फुफ्फुस, फुफ्फुस सिरा भी कहते हैं। इनमें क्या, इस सिरा में, इस सिरा के साथ क्या है, इसमें शुद्ध रक्त मतलब रक्त के साथ O2 मिली रहती है। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। अगला देखते हैं, मानव रक्त में कुदरती उपलब्ध एंटी ये रहता, मतलब खुद ही रहता है, तो कौन सा हेपरिन है। देखो दोस्त, रक्त का, रक्त का जो थक्का बनता है उसमें जो सहायक है, इसमें जो सहायक है दोस्त, तो वो है आपकी कौन सी प्रोटीन है? तो वो है आपकी फाइब्रिनोजेन। तो थक, ये रक्त को जमने में सहायक होता है, लेकिन क्या है, ये वाला जो है, ये वाला जो प्रोटीन है, ये हिपेरिन है, वो रक्त को क्या बनाती है? ये रक्त को तरल बनाती है। क्या बनाती है? रक्त को तरल रूप, रक्त का तरल रूप करती है। ये शरीर में रक्त को जमने नहीं देता। दोनों एक दूसरे क्या है दोस्त? विपरीत है। तो ये थक्का, ये थक्का बनाने में सहायक है और ये तरल बनाने में क्या है? सहायक है। और इसका जो निर्माण होता है दोस्त वो यकृत में होता है, ये बात भी आपको ध्यान रखना है, हेपरिन। चलते अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्त।
अगला है मानव, सामान्य मानव का खून बहने का समय, खून बहने का समय और जमने का समय क्या होगा? तो दो से दो से दस सेकंड तक क्या है, खून बहता है दोस्त, और पांच से पंद्रह सेकंड में खून जमता है। क्या करता है? जमता। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। दोनों क्वेश्चन, ये एनटीपीसी 2016 में पूछा गया रेलवे का क्वेश्चन है दोस्त। अगला लेते हैं, रक्त की कृत्रिम शुद्धि को कहा जाता है, मतलब जो रक्त की जो कृत्रिम शुद्धिकरण किया होता है उसको कहा जाता है, तो उसको बोलते हैं दोस्त डायलिसिस। क्या बोला जाता है? डायलिसिस। रक्त की जल मात्रा के नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सम्मिलित होता है? मतलब रक्त में जो जल का नियंत्रण करता है वो कौन सा तत्व है जो जल का नियंत्रण करता है दोस्त? पोटेशियम है क्या? पोटेशियम, लिथियम, रूबिडियम या सीजियम? कौन सा है जो जल के मात्रक के नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व अपना योगदान देता है? तो दोस्त ये कौन सा है? पोटेशियम है। इसको इंपोर्टेंट कर लेना। और भी अगला है, निम्नलिखित में किसकी तुलना सैनिकों से की जा सकती है? मतलब इनमें से कौन है जिन्हें शैल का सैनिक के नाम से भी जाना जाता है? तो हम डालते हैं दोस्त ये हमारे डब्ल्यूबीसी, जिनको शैल का सैनिक भी कहते हैं। अगला देखते हैं, देह तरल में कैल्शियम का निम्न स्तर होने के कारण उत्पन्न हो सकता है। क्या उत्पन्न हो सकता है? तो क्या हो सकता है? रक्त की कमी दोस्त। लाल रक्त कण कहां बनते हैं? अस्थि मज्जा बनता है। यहां पर ही क्या है दोस्त? यहां पर आरबीसी बनती है। यहां पर दोस्त क्या है? डब्ल्यूबीसी का निर्माण होता है। ये बात आपको ध्यान रखना है, अस्थि मज्जा में। ये डीजे सर कोचिंग क्लासेस का जो ऐप्स है, आपको अगर और, और भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू लगाना है तो आप ये ऐप्स को डाउनलोड कर सकते हैं। आप प्ले स्टोर पर जाकर DJ sir coaching classes Kota लिख सकते हैं। ये, ये इस कोचिंग का क्या है, हमारी कोचिंग का आइकॉन ऐसा आपको दिखाई देगा। इस पर आपको क्लिक करना है और आपके मोबाइल नंबर से आप इसको रजिस्टर कर, कर सकते हो। और यहाँ पर आपको फ्री में ही एमसीक्यू उपलब्ध है, चैप्टर वाइज भी है और मिश्रित, और सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके लिए क्या है, बहुत ही यूजफुल है। तो हमारे रक्त के तेज जो एमसीक्यू खत्म हो गए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास थी। आपको इस क्लास को ज्यादा से ज्यादा आपके दोस्तों के पास शेयर करना है, लाइक करना, सब्सक्राइब भी करना है, क्योंकि आपके पास इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्लास का नोटिफिकेशन आता रहे। मैं विक्रम मीना आप लोगों से अलविदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।